नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो केवीएस के बाद अब आपको अगली जो नई भर्ती देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी DSSSB। तो यहाँ पर केवीएस से जो भी आप अपनी तैयारी करके आए हैं उसको यहाँ पर अगर कंटिन्यू रखेंगे, देखिए आप अगर इंतजार करेंगे कि नोटिफिकेशन आएगा तब हम अपनी तैयारी करेंगे तो फिर आप दूसरों से आगे नहीं निकल पाएंगे। तो सही समय है, अभी आप अगर कोई और एग्जाम को लेकर के अपनी तैयारी नहीं कर रहे हैं तो यहाँ एक टारगेट सेट करके आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। सारी चीजों की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कितने टोटल पद खाली हैं, इसके अलावा क्या ELIGIBILITY क्राइटेरिया होती है, तो डिटेल में भी बात करेंगे और साथ ही साथ syllabus और सारी चीजों को लेकर बात करेंगे। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका जो एक नोटिफिकेशन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये आपका आरटीआई के जवाब में बताया गया था। तारीख यहाँ पर देख रहे हैं एक दो दो हजार तेईस की पड़ी हुई है, एक फरवरी 2023। इसमें जैसे आपके बहुत से छात्र होते हैं वो क्या करते हैं, आरटीआई से इस समय प्रेजेंट में कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो खाली है उसको लेकर के जवाब मांगते हैं। सेम चीज सुपर टेट में भी देखते हैं जो यूपी लेवल पे होता है, तो उसी के जवाब में टोटल कितनी वैकेंसी सभी अलग-अलग पोस्ट के अकॉर्डिंग है इस समय वर्तमान में खाली, वो एक लिस्ट जो है वो जारी की गई, जिसमें फिजिकल एजुकेशन टीचर, यहाँ पर हम वैकेंट पोस्ट को लेकर के देखें तो 431 पोस्ट हैं। इधर वाले साइड की बात नहीं करें, फील्ड से हमें मतलब नहीं है, तो हमें वैकेंट यानी खाली पदों से मतलब है। इसी प्रकार ड्राइंग टीचर में पाँच सौ चौवन है, लाइब्रेरियन के 327, टीजीटी कंप्यूटर साइंस करके 330, डोमेस्टिक साइंस टीचर 208, असिस्टेंट प्राइमरी टीचर करके देख रहे हैं। यही चीज मैंने कहा कि सबसे ज्यादा जो पद हैं खाली, और ये पर्टिकुलर उस डेट तक ही यहाँ पर डाटा दिया गया है। जैसे आपकी जब वैकेंसी निकलती है तो वो फिर से जो है अपना डाटा देखते हैं कि और अगर उसमें कोई पद खाली है तो उसको भी इसमें जोड़ देते हैं, तो इससे ज़्यादा भी वैकेंसी आपकी आ सकती है। साथ ही इसमें असिस्टेंट टीचर नर्सरी के देखेंगे 122 पद हैं और म्यूजिक टीचर के 179 है। तो सबसे ज़्यादा आपको असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के यहाँ पर पद देखने को खाली मिल रहे हैं। तो ये तो हो गया खाली पोस्ट। अब बात करते हैं थोड़ा सा हम क्या इसका क्राइटेरिया होगा पेपर को देने का। तो जैसे टीजीटी है तो आप जानते हैं बैचलर डिग्री चाहिए होती है, मेन सीटेट एग्जाम पास चाहिए होता है इसमें। असिस्टेंट टीचर प्राइमरी की अगर बात करें तो टेन प्लस टू जो इंटरमीडिएट है वो आपका होना चाहिए, उसमें भी पचास प्रतिशत। देखिए ये आपका असिस्टेंट टीचर प्राइमरी देख रहे हैं, ये DSSSB का ही नोटिफिकेशन है, पिछली बार का है, जिसमें आप देखेंगे तो पचास प्रतिशत जो अंक हैं वो आपके मांगे जाते हैं सीनियर सेकेंडरी में, या तो फिर टू ईयर यानी मतलब साथ में ही आपका two year diploma in elementary education यानी डीएलएड अगर किया है तो या जो भी नाम आपका पर्टिकुलर स्टेट में है, वो आपका इसमें होगा। इसी के अलावा सीनियर सेकेंडरी या इसके इक्विवेलेंट जो है एटलीस्ट फिफ्टी फोर्टी फाइव percent और टू ईयर डिप्लोमा जो है आपका, जो एनसीटीई के द्वारा मान्य है, वो इसमें आएगा। और साथ ही साथ बीएलएड भी आपका इसी प्रकार इसमें आ जाता है। इसी प्रकार आपका स्पेशल एजुकेशन जो है वो भी इसमें आ जाता है। और आपका इसमें लास्ट में भी लिखा है कि अगर आपके स्टेट बोर्ड में किसी और नाम से चलता है वो भी इसमें आता है। दूसरी चीज सबसे महत्वपूर्ण, सीटेट का एग्जाम आपका पास होना चाहिए। अगर प्राइमरी लेवल के लिए दे रहे हैं तो पेपर वन आपका होना चाहिए पास, जो कि आपका सीबीएसई कंडक्ट कराता है। और आपका, आपके पास हिंदी और उर्दू और पंजाबी या इंग्लिश ये सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, कंपलसरी है सेकेंडरी लेवल पर, वो भी यहाँ पर किया गया है। रिलैक्सेशन पाँच प्रतिशत आपको दिया जाएगा क्वालिफाइंग मार्क्स में। इस सीटेट एग्जाम की बात कर रहा है, यानी अगर आप दिल्ली रीजन से ही बिलोंग करते हैं तो आप 82 नंबर में भी ओबीसी जनरल एससी एसटी में पास माने जाएँगे। परंतु यदि आप बाहर से, दिल्ली के बाहर से जो है वो हैं, तो ओबीसी में अगर आप हैं तो ओबीसी कैटेगरी आपका 90 नंबर आपके होने चाहिए, यानी आप एज ए जनरल कैंडिडेट जो है वो काउंट होते हैं, ऐसा ओबीसी छात्रों के साथ है। जो मैंने 90 90 नंबर 82 की बात की, सीटेट के नंबर की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर क्या रहता है पे ग्रेड पे स्केल, तो तिरानवे सौ से चौंतीस आठ सौ और साथ में ग्रेड पे अलग अलग से जो मिलता है वो भी आपका इसमें ऐड होता है। एज एज रिलैक्सेशन की भी बात करते हैं तो वो मैक्सिमम तीस एज आपका होना चाहिए और इसमें भी छूट मिलती है, जिसमें आपको पता है ओबीसी जो छात्र हैं उनको तीन साल की छूट मिलती है और आपका जो एस सी छात्र हैं उनको पाँच साल की छूट मिलती है, ये एज में मिलती है। बाकी जो जनरल कैंडिडेट हैं उनके लिए आपका तीस साल मैक्सिमम एज इसमें होती है। अब बात करते हैं हमारे सिलेबस की। वीडियो सभी लोग लाइक जरूर करते रहिएगा, कोशिश हम करते हैं कि कोई भी जानकारी आपके यहाँ छूटे ना, तो वीडियो को लाइक और शेयर अगर अच्छा लगे तो अवश्य कर दीजिएगा। बात करते हैं सिलेबस की। सिलेबस में आपको दो भाग में इस तरीके से पार्ट में देखने को मिलता है, जिसमें जो सेक्शन ए होता है इसमें आपके टोटल 100 नंबर का पेपर होता है। इस 100 में जनरल अवेयरनेस आपका 20 क्वेश्चन आते हैं 20 नंबर के, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग जो है वो 20 क्वेश्चन 20 नंबर के, arithmetic and numerical ability 20 question 20 number के, हिंदी लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन 20 क्वेश्चन 20 नंबर के और इंग्लिश वाला जो पोर्शन है वो भी इसी प्रकार से। तो कुल मिलाकर के आप देखेंगे तो 20, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, तो टोटल आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है 100 नंबर का सेक्शन ए में। इसी प्रकार सेक्शन बी जो होता है वो पोस्ट रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि आप पेडागॉजी समझ सकते हैं इसमें। तो ये जो है टोटल अलग से 100 नंबर का आपको देखने को मिलता है। अब इनको दोनों को मिला लेंगे तो 100 100 मिला करके टोटल 200 नंबर का आपका पेपर होता है। समय आपको यहाँ पर दो घंटे का जो है वो दिया जाता है।
पर एक चीज थोड़ा सा यहाँ पर अलग देखने को मिलती है कि ओवरऑल आपको एग्रीगेट नंबर भी हासिल करने होते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने बताया ना कि ए आपका जो सेक्शन है तो इसमें टोटल नंबर का 40% इस तरीके से अलग-अलग कैटेगरी वाइज जो है वो बटा होता है, तो इसमें 40% आपको नंबर लाने होते हैं। ये भी चीज़ इसमें आपको देखने को मिलता है। बाकी OBC S C S T category के अकॉर्डिंग बटा होता है। पर मैंने स्टार्टिंग में बता दिया कि जब आप दिल्ली के बाहर से भर रहे हैं तो फिर as a general candidate count हो रहा है, तो ये मान के चलिए वैसे भी 40% से कम आना, मेरिट में बाहर हो जाना, तो इससे अच्छा है लक्ष्य आपका ज़्यादा का होना चाहिए, पर जानकारी आपको सभी होना चाहिए। एक चीज़ और, जो पार्ट बी होता है इसमें भी जो पेडागॉजी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, सेम चीज़ इसमें भी है, 40% वाला क्राइटेरिया जो है आपको देखने को मिलता है। तो ये तो हमारा हो गया मेन सिलेबस। अच्छा, एक चीज़ आपको यह ध्यान देना है कि जैसे आपने अभी केवीएस में देखा कि काफ़ी लेवल इजी देखने को मिला था, यानी कि मैथ का और आपका ओवरऑल पेपर का भी, यहाँ पर ऐसा नहीं होता। यहाँ पर पेडागॉजी लेवल के लिए आपको थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। इसीलिए मैंने कहा यदि आप अभी से जुटेंगे तब जा करके आप पूरी तरीके से तैयार हो पाएंगे। अब ये कुछ पॉइंट जो कि मैंने बताया कि 200 नंबर का आपका पेपर होता है, सभी के लिए एक नंबर आपको दिया जाएगा। निगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपकी होती है, जैसे कि आपने देखा था कि केवीएस में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं थी, पर यहाँ पर एक चौथाई यानी 0.25 अंक आपके काटे जाएंगे अगर आप एक गलत जो है वो प्रश्न करते हैं। और टोटल जो आपका होगा पेपर वो 2 घंटे का होगा। तो लगभग सारी जानकारी मैंने आपको कम से कम समय में दे दी है। यदि अभी भी आपका कोई प्रश्न रह गया हो, अच्छा एक चीज ये भी है कि मैंने यहाँ पर जो पोस्ट वाइज आपका बताया है कि ये चीज मैंने पीआरटी को लेकर के बताया था कि आपका क्या यहाँ पर एज स्केल रहेगी, और आपका वैसे ये जो एज वाला है वो तो लगभग औरों में भी कॉमन रहता है, पर ये जो आपका है पोस्ट वाइज, जैसे प्राइमरी में आपको देखने को मिल रहा है डीएलएड के से रिलेटेड सेम चीज अगर आप देखेंगे टीजीटी है तो उसके अकॉर्डिंग बदल जाएगा, पीजीटी है तो उसके अकॉर्डिंग बदल जाएगा। वैसे भी आपने केवीएस दिया है तो वो सारी चीजें आपको सेम देखने को मिलेंगी। यहाँ पर जो मेन प्रश्न बनते हैं उसको लेकर हमने बता दिया। एक क्वेश्चन ये भी बनता है, बीएड छात्र प्राइमरी में अप्लाई कर सकते हैं, तो बिल्कुल पीआरटी के लिए वो अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। तो सारी चीज हमने बता दी। यदि अभी भी आपको कोई प्रश्न हो कमेंट में पूछ लीजिएगा। वीडियो पसंद आए और लाइक जरूर कीजिएगा और लोग साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।